प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। हम पोएम caterpillar की कॉम्प्रीहेंशन कर रहे हैं और आज हम उसमें करेंगे Silent letters. Silent letters क्या होते हैं, लास्ट चैप्टर में भी आप कर चुके हैं, एक दफ़ा हम इसकी डेफिनेशन रिवाइज कर लेते हैं। What are silent letters? Silent letters को are letters that appear in the spelling of words but don't make a sound. Silent या खामोश लेटर्स जो हैं उन लेटर्स को कहा जाता है जो स्पेलिंग में तो मौजूद होते हैं लेकिन वो आवाज़ नहीं बनाते। They can be vowels और कॉन्सोनेंट्स, वो वॉवल्स भी हो सकते हैं और कॉन्सोनेंट्स भी हो सकते हैं। जैसे ये क्या कर रहा है बच्चा, क्लाइंब कर रहा है, सीढ़ी चढ़ने को क्लाइंब करना कहते हैं। तो इसमें जो रेड लेटर है क्लाइंब, बी इज साइलेंट, उसकी आवाज़ प्रोनाउंस करने में नहीं आती, लेकिन हम स्पेलिंग लिखते हुए C L I M B लिखते हैं, क्लाइंब। नेक्स्ट है, ये क्या है, ये है डिज़ाइन। तो डिज़ाइन में आप देखें जी इज साइलेंट, लिखने में D E S I G N. तो ये कायनात का डिज़ाइन हमारे गौर व फिक्र करने वाला है कि अल्लाह ताला ने इतनी खूबसूरत ये कायनात बनाई है, तो वो खुद रब कितना खूबसूरत और कितना बड़ा होगा। तो अल्लाह अकबर, अल्लाह ताला की कुदरतों पे गौर करें और अल्लाह ताला को दिल से माने, दिल से अपना रब जाने। ये क्या है, इसको कहते हैं, अंगूठे को English में कहते हैं थंब। तो आप देखें कि थंब में भी बी इज साइलेंट। नेक्स्ट क्या है, टॉक। आपस में बातचीत करने को टॉक कहते हैं। टॉक में भी देखें टी ए एल के, एल जो रेड में है वो साइलेंट है। फिर ये है बी ऑनेस्ट। ऑनेस्ट में क्या चीज़ साइलेंट है, शाबाश, एच इज साइलेंट। तो एक मुसलमान जो है उसकी सबसे बड़ी खूबी होती है कि वो सच बोलता है। एक मुसलमान झूठ नहीं बोलता। तो प्यारे बच्चों, आप भी हमेशा सच बोलें। सच का रास्ता जो है वो नेकी की तरफ ले जाता है और नेकी जो है वो जन्नत की तरफ ले जाती है। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफहूम है। ये क्या है, आपने देखा होगा जब मौसम बदलता है, ख़ज़ां का मौसम आता है तो पत्ते नीचे गिरते हैं, तो इसको कहते हैं ऑटम। A U T U M N, लिखने में हम ऑटम लिखते हैं, एन इज साइलेंट हियर, ठीक है। ये क्या है, रैप। आप किसी को गिफ्ट देते हैं तो उसे खूबसूरत सा पैक करते हैं रैपिंग पेपर में। तो रैप जो है वो पैक करना होता है, किसी को लपेटना। तो रैप में आप देखें डब्ल्यू जो है वो साइलेंट है।
इस, ये बेचारा नीचे गिरा है और इसके घुटने में जो है वो दर्द हो रही है। घुटने को English में क्या कहते हैं? नी। तो नी में देखें के जो है वो साइलेंट है, के एन डबल ई नी, घुटना है। आप जब भी गाड़ी में बैठे तो फासन योर सीट बेल्ट, तो फासन जो है उसमें टी जो है वो साइलेंट है। किसी चीज को बांधने को कहते हैं फासन। ये क्या है? नॉक कर रहा है डोर पे, खटखटाने को कहते हैं नॉक। और नॉक में के जो है वो साइलेंट है, के एन ओ सी के, नॉक, खटखटाना। ऑफन, बार बार कोई काम बार बार करना, ऑफन। ऑफन में आप देखें टी साइलेंट है, O F T E N हम स्पेलिंग में लिखते हैं लेकिन बोलने में इसको ऑफन बोलते हैं। फिर है वेन। वेन में आपने देखा एच जो है वो साइलेंट है। उम्मीद है आपको Silent letters का वीडियो पसंद आई होगी। इसको like करें, share करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।